मेराथन, हाफ मेराथन और 10 किलोमेटर्स पर भी हाफ मेराथन के लिए कुछ टेक्निकल बातें हो जाएं बहुत ध्यान से देखेगा ये चेस्ट नमबर है ये बिब नमबर है इसके पीछे आपकी टाइमिंग चिप लगी हुई है इसके उपर कोई भी पिन प्रिक नहीं करना है और इसको कुछ भी इसमें से नहीं हटाना है अगर आपने इसको टैंपर कर दिया इसको हटा दिया तो आप क्या टाइम रिकॉर्ड नहीं होगा और आप रिजल्ट पे नहीं आपाएंगे इसको आपने यहां पर लगाना है, चार पिन से इसको लगाना है, अगर आपने सिर्फ दो पिन लगाए तो वो तूट के गिर सकते हैं, चारों पिन से इसको फिट कर देना है और यह चिप आपके स्टार्ट पे और तीन और तीन या दो जितने भी मैक्स होंगे, वो जब आप क्रॉस करेंगे, 10 मीटर का सेंसर लगा होता है, यह सेंसर आपका टाइमिंग रिकॉर्ड करेगा, किसी ने भी अगर शॉट केट लिया, तो वो इस टाइमिंग चिप से पता स जाता है, क्योंकि जो स्प्लिट टाइमिंग होते हैं, उनको कैल्कुलेट किया जाता है, तो वो मालम चल जागा, तो सब अच्छे तरीके से जोड़े,